नमस्कार दोस्तों, मैं अशोक बर्मा, आप देख रहे हैं TV20 News बने रही हमारे साथ। आप देख रहे हैं TV20 बने रही हमारे साथ। संचालक द्वारा कोचिंग सेंटर में पांच ध्यापक भी रखा। आदर्स भी अपनी अच्छी सिक्षा के लिए वायू सैनिक कोचिंग एंड मोटिवेशन सेंटर का अभार बेक्ट किया। आदर्स ने बताया कि अभी जम कर और पढ़ाई करनी है और इसी संस्ता से वह और दक्षता हासिल कर सकता है। हाँ मैं एरफोर्स से 2019 नॉवंबर में रिटायर होगा और जुनियर वारंट आफिसर की राइंग से तो मेरे मिन में ही विचार था कि मैं अपने इस लोकाल्टी में जो रिमोट एरियाज में हैं बच्चे उनको हुआ है जो कि इसन आज की डेट के हिसाफ से नहीं मिल पा र रहा था अपना टाइम कुछ ने कुछ निकाल करके घंटा दो घंटा सीव एसी बोड के बच्चों को भी कोचिंग देता था चुकी बैपढ़ाई से हमेशा कंसर जुडा रहा इसलिए मेरी जो कांटिनूटी थी बनी रही और उसी चीज को मैं आगे रिटायर होकर के कांट सेफ में तब से कांटिनूटी इन्होंने में बेंटेन की और कभी बिना अप्सेंट हुए पढ़ाई किये और इनका जब हमें लेवल देखा तो यह लेवल बढ़ा ही अच्छा था बहुत ही ओवीडियन और जो भी वर्क हम लोग देते थे हैं हमारे कोई भी टीचर जिस त में सा आउटी स्टाइब